जय जिनेंद्र मित्रो, आज हम देखेंगे अमेरिका की भूमी पर पहली बार एक भाग्यशाली तपस्वी बहन द्वारा संथारा की उतक्रिष्ट साधना पूर्ण की गई है मित्रो, संपूर्ण जानकारी हेतु वीडियो पूरा देखकर कमेंट्स में ओ मरहम अवश्य लिखना यह है श्रीमती सरोज जी टांटिया जो की जिन्शासन के प्रती पूर्ण समर्पित थे जैन तेरा पंथ के तत्वग्य श्रावक श्रीधनराज जी टांटिया निवासी टमकोर एवं बैंगलोर तथा प्रवासी अमेरिका की धर्मपतनी श्रीमती सरोज जी प्रारंभ से ही धार्मिक स्वभाव के थे पूज्य साध्वी श्री शशिप्रभाजी आपकी संसार पक्षिय भाभी जी महराज हैं जो अभी फलसुंड में पूझ्य साधवी श्री सत्यवती जी के साथ विराजित हैं श्रीमती सरोज टांटिया तत्वग्य श्राविका थी जो बैंगलोर एवं विजयनगर महिला मंदल की संस्थापक अध्यक्षा थी श्रीमती सरोज जी एवं श्रीधनराज जी के प्रयासों से 25 वर्षों तक लगातार ज्यानशाला का सुचारू संचालन विजयनगर बैंगलोर में स्थित आपके निवास पर होता रहा था बाद में विजयनगर सभाभवन बना तब वहां ज्यानशाला शिफ्ट हुई तब भी प्रशिक्षिका के रूप में सरोज जी लगातार सेवाएं देती रही थी मित्रो आज से 6 वर्ष पूर्व अकस्मात पता चला कि सरोज जी को लास्ट स्टेज का कैंसर है परिवार द्वारा बैंगलोर में उपचार कराया गया किन्तु स्वास्थय में कोई सुधार नहीं हुआ उसके बाद सरोज जी के सुपुत्र नीरज जी उन्हें अमेरिका ले आये पुत्र एवं पुत्र वधुने सरोज जी की भरपूर सेवा की अभी पांच दिन पहले उनका स्वास्थय बिगड़ गया था डॉक्टरों ने हाथ खड़े कर दिये संभवतह उन्हें अहसास हो गया कि अब उनका अंतिम समय निकट आ गया है श्रीमती सरोज जी ने मात्र 64 वर्ष की आयू में उच्च भावों से अमेरिका में संथारा स्वीकार करने की भावना प्रकट की पूज आचार्य श्री महाश्रमन की शिश्या समणी श्री समत्व प्रभाजी समणी श्री अभय प्रभाजी एवं समस्त परिवार की स्वीकृती से श्रीमती सरोजी टांटिया को चौ विहार प्रत्या ख्यान अर्थात मृत्यू होने तक अन्न जलका त्याग करवाया गया दो दिनों बाद आठ अक्टूबर को अमेरिका में उच्च भावों से संथारा सिध्ध हो गया धन्य है सरोज बहन जिन्होंने अपनी मृत्यू को महुत्सव बना लिया भावपूर्ण श्रद्धांजली सहित ओम अरहम ओम शांती जिन्शासन की जय जय कार